हेलो गाइस दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं स्टोन Foundation के ऊपर। घर को बनाते समय जो है स्टोन Foundation का जो काम है ये काफ़ी ज़्यादा जो है एक इम्पोर्टेंट काम होता है। इसको करने के अंदर हमें किन किन चीज़ों का हमें ध्यान रखना होता है, कैसे पत्थर की जो चुनाई है या फिर मैं कहूँ स्टोन मैसनरी का जो वर्क है कैसे किया जाता है, उसके अंदर क्या सीमेंट और मोटार का रेशो बनाया जाता है, प्लिंथ लेवल डीपीसी का जो लेवल है वो कैसे साइड के ऊपर मार्क करते हैं, क्या उसका तरीका है, इन सब चीज़ों के बारे में आज इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं। तो गाइस आप देख रहे हैं Archinteriors by Ramesh Tatiwal. और गाइस अगर आप चैनल के ऊपर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों किसी भी घर का जो Foundation का वर्क होता है, जैसा कि मैंने बताया कि ये घर के अंदर जो नींव का जो काम है ये सबसे जो बुनियादी काम है। इसके अंदर जो है आपके पूरी जो Foundation है उसका पूरा वेट वगैरह किस तरह से उसको बनाया जाता है, उसको क्या उसका डिजाइन होता है, क्या उसका प्रोसेस होता है। तो गाइस मैं आपको साइट पे ले चलता हूँ। आप देखेंगे कि यहाँ पे स्टोन मेसनरी का जो वर्क है अभी साइट के ऊपर पूरा चल रहा है और आप देखते हैं कि यहाँ के ऊपर जो है साइट के अंदर पूरे स्टोन के जो स्टेप्स है, मतलब कि हमने स्टोन को जो है नीचे बेस से लेकर के स्टेप पूरी फुटिंग इसमें बनाई हुई है और उसके बाद में जो है पूरा जो प्लिंथ लेवल है वो प्लिंथ लेवल की जो मार्किंग है उससे की हुई है। दोस्तों इससे क्या बेनिफिट होता है? इससे बेनिफिट ये होता है कि आपका वाटर लेवल के अंदर अगर आपने उसकी प्लिंथ लेवल की मार्किंग कर दी तो स्टोन मेसनरी का जो वर्क है उसके अकॉर्डिंगली पूरे वाटर लेवल के अंदर होगा। कहीं पे भी जब आप इसके अंदर जब डीपीसी जो है आप डालोगे या प्लिंथ बीम आप इसमें कास्ट करोगे तो आपके प्लिंथ बीम के अंदर लेवल के अंदर कहीं भी वेरिएशन नहीं आएगा। हो सकता है कहीं पे फ्लो डाउन हो, कहीं पे अप हो, अगर आपने इसके अंदर वाटर लेवल से इसकी मार्किंग नहीं करी हुई है। तो एक चीज तो हमें इस पर ध्यान रखना है। दूसरी जो चीज है दोस्तों कि स्टोन मेसनरी का जब काम होना होता है तो उसके लिए एक प्रॉपर जो एक अच्छी टीम का होना काफी ज्यादा जरूरी है, जो कि स्टोन मेसनरी का पहले काम कर चुके हों। क्योंकि आज के टाइम के अंदर स्टोन मेसनरी का काम करने के लिए जो है अच्छे कारीगरों की काफी ज्यादा कमी रहती है। वो काम को समझते नहीं, वो जानते नहीं कैसे स्टोन मेसनरी की जाती है, उसकी चुनाई की जाती है। दोस्तों इसको बनाने के लिए जो है हमें एक अच्छे कारीगर के साथ में जो है सीमेंट और मोटार का जो रेशो है वो काफी ज्यादा डिपेंड करता है कि दोस्तों, क्योंकि स्टोन मेसनरी के अंदर जो है बजरी जो है मैं बोलूँ या फिर एमसैंड की बात करूँ अपने पास में, या फिर आप सिलिका की बात करें तो इनका जो मोटार होता है सीमेंट का वो काफ़ी ज़्यादा जो वॉल्यूम उसके अंदर काम में लिया जाता है। तो इसके लिए क्या होगा कि आपका जो सीमेंट का और जो सैंड है उसका जो रेशो है वो वन इस टू सिक्स का उसके अंदर रेशो होना चाहिए। मतलब एक अगर आपने जो है बोरी जो है, अगर एक बोरी आपने या एक तगारी जो है अगर आपने सीमेंट की ली है तो छः तगारी जो है आपका वो बजरी का या फिर एम सैंड का होना चाहिए। तो दोस्तों आप देखते हैं कि कैसे स्टोन की पूरी मेसनरी की जा रही है और इसके अंदर जो है बीच के अंदर छोटे टुकड़े रखे हुए हैं, इसके अंदर मसाला दिया हुआ है। आउटसाइड के जो है स्टोन्स जो है पूरे साइड की एज को पूरा बनाया जाता है, उसको पूरा साउल सूत के अंदर उसको काम किया जाता है। तो आउटर का फेस बना करके और बीच के अंदर जो है वो छोटे स्मॉल साइज के जो पत्थर होते हैं उनको उसमें मसाले के साथ में पूरा डाला जाता है। तो इस चीज़ का हमें ध्यान रखना है कि पहले तो आपको लाइन डोरी पूरी मिला करके उसको आपको काम में लेना है, पहली चीज़ आपको ध्यान रखनी है। दूसरी चीज़ की आपको लेवल का पूरा ध्यान रखना है, क्योंकि लेवल के साथ में अगर आपने इसमें मिस्टेक कर दी तो फिर आपके ऊपर जाकर के आपके लेवलिंग में काफ़ी ज़्यादा इशू सामने आ जाते हैं।
दोस्तों स्टोन मेसनरी का जो वर्क है वो वर्क जो है नीचे की तरफ में Foundation के ऊपर जो है आपकी बिल्डिंग की स्ट्रेंथ को जो है देने के अंदर काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट करता है। तो आपको आउटर जो स्टोन की मेसनरी है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग होनी चाहिए, क्योंकि क्या होगा कि अगर साइड आउटर साइड का पूरा प्लॉट आ गया अपने पास में, जैसा कि आप देखने को मिल रहा होगा कि हमारे पड़ोसी का जो है साइड के अंदर जो है उसने ढंग से वो प्रॉपर काम नहीं कराया, तो उनका जो टैंक था उस टैंक का पूरा लीकेज हो रहा था और वो पानी हमारे साइड में आ रहा था। तो हमने जो है क्या किया है, वहाँ पे हमारे टैंक की वॉल को सेपरेट पूरा करते हुए बीच के अंदर पूरी स्पेस हमने क्रिएट किया है। यहाँ पे हम जो है वाटर प्रूफिंग कंपाउंड को जो है कंक्रीट के साथ मिक्स करके और पूरी कंक्रीटिंग हम इसमें करेंगे कि हमारे वाले पार्ट के अंदर कहीं पे भी इसमें लीकेज की या सीपेज की प्रॉब्लम नहीं आए। तो दोस्तों स्टोन मेसनरी को करने के लिए एक अच्छे कारीगर का जरूरत काफ़ी ज़्यादा होती है, तभी जाकर के एक अच्छा काम निकल करके सामने आता है। तो दोस्तों आप देखते हैं कि पूरे साइड के ऊपर जो है स्टोन मेसनरी का आउटर का पूरा वॉल बन चुका है और बीच के जो पार्टीशन वॉल्स हैं वो भी बन चुकी हैं। इसके बाद में जो है पूरा प्लिंथ बीम जो है उसके अंदर हम बनाएंगे। उससे पहले जो है हम इसकी बैकफिलिंग करेंगे। बैकफिलिंग करने के बाद में वहाँ पे नीचे पूरा जो है उसके अंदर स्टोन मेसनरी का पहले बेस बनेगा और उसके बाद में जाकर के पूरा जो है आपको प्लिंथ बीम भी उसके अंदर देखने को मिलेगा। तो दोस्तों आने वाली वीडियो के अंदर मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे जो है स्टोन मेसनरी करने के बाद में और बीच के अंदर बैकफिलिंग करने के बाद में उसके अंदर प्लिंथ बीम को पूरा बनाया जाता है। तो दोस्तों अगर आप भी अपने घर का निर्माण कर रहे हो तो उसके अंदर अगर आप स्टोन मेसनरी को आप काम में ले रहे हो, अगर पत्थर की चनाई आप कर रहे हो तो उसके अंदर अच्छे कारीगरों की टीम आपको काफ़ी ज़्यादा जो है हेल्पफुल रहेगी, उसका आपको ध्यान रखना है। दूसरा, आपको सीमेंट मोर्टार का जो रेशो है उसके साथ में कतई ही कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना है, कैसे भी उसके अंदर जो है ऐसा नहीं कि मैंने सीमेंट जो है वन रखा और जो सैंड है उसको सेवन कर लिया, ऐड कर लिया, कि स्टैंडर्ड रेशो है वन इस टू सिक्स का ही रेशो आपको उसके अंदर मेंटेन करके चलना है। तो गाइज अगर आपको ये वीडियो या कंटेंट अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा और चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि आपके एक सब्सक्राइब करने से जो है हमें का, काफ़ी ज़्यादा जो है मोटिवेशन मिलता है, नए से नए वीडियोज़ लाने के लिए हमें जो है प्रेरणा मिलती है। Thank you guys, thank you for watching me. जय हिंद, जय भारत।